इस व्लॉक में मैं अपनी थैलेंट ट्रिप के बारे में बताऊंगा थैलेंट जाने के लिए इंदरा गांदी एरपोर्ट टर्मिनल 3 से साड़े ग्यारा बजे रात री में हमारी फ्लाइट है मैं अभी करंसी एक्षेंज के काउंटर पे गया हूँ जहां से मुझे करनसी एक्षेंज कराने हैं लेकिन इन्हुने पताया कि यहां से हम करेंज्य एक्षेंज नहीं कर पाएंगे यह वेटिंग एरिया है कुछ ही देर में बोडिंग शुरू हो जाएगी अभी आप देख सकते हो बोडिंग शुरू हो चुकी हो और मैं प्लेइन के अंदर बोड कर चुका हूँ यह थाई एर्वेज है जो की काफी बड़ा एर्वेज है आप देख सकते हो सबी सीटों के आगे स्क्रीन लगी हुई है इन्होंने हमें एरफोन दिया है एक ब्लैंकेट दिया है सीट काफी कमफर्टेबल है आप देख सकते हो अभी टेक ओफ के लिए प्लेन डेडी हो रहा है अभी लोकल टाइम दिली का ग्यारा बचके 16 मिनट हो रहा है अभी एर हॉस्टीस सभी का बैगेच कांटर चो यह वो बन्द कर रहे हैं जिए मेरा पासपर्ट और बौर्डिंग पास हैं अभी एर होस्टिस furnace कीमाफ के लिए और यह प्लाइट में आप देख सकते हो टीवी ओपेर्ष करने के लिए लिए और यह टेक ओफ के लिए है कुछ ही दियर में टेक आफ करेगा को यह अभी लाइट ओफ हो चुकी है आप देख सकते हो रात का नजारा कुछ ही देर में हमारे ब्लाइब आ चुका है और काजू अब दिये रहे हैं सिर्थ में आपको विड़ो का नजारा दिखा रहा हूं विल्डो से कि वुक्त बच चुके हैं और हम बैंकोग पूछ चुके है यह वैंकोग Airport पर जा रहे हैं यहां पर पे एक्षेंज के काउंटर है लेकिन यहां पर करण से एक्षेंज का रेट बहुत ही है यहां से हमें एक ट्रेन आएगी जो कि हमें एरपोर्ट की ओर देखे जाएगी अभी हमें इमिग्रेशन सेंटर पे भी जाना है जहां से हमें पास्पोर्ट पे स्टेंप लगाएंगे यह ट्रेन आ चुक है जैसा कि आप देखते हैं सच बता हूं थे डैली मेट्रो से डबल ट्रिपल स्पीड इसकी तेज है काफी ट पे आ चुके हमाँ फेमिग्रेशन करया है इमिग्रेशन के भारी हमारी का गाइडर जिसका ऊप्वजएक है वह कर रहे हैं और आप हम बाहरी बस लगली होई है अ मेथ देखिए अब हम बस फ़ 2 बैट गया कर रहे है और राए पार कि माम ब्रेमें ब्रीट कर रहे हैं पुई-पुई का नेचर भी बहुत ही अच्छा था है शीज तो हमबल और उसने हमें हर एक चीज के बारे में बताया यह हमारी बस है बिसिकली यह ट्रिप मैंने 12-13 लोगों के साथ की है यह देखिए अभी मोसम सुबह के अच्छली 7 बज रहे हैं और बारिश हो रही है यह यहां पर टाइगर टॉपिया एक जगह है जो कि बहुत ही अच्छा प्यारा रस्टरेंट है यह आप देख सकते हो यहां हम ब्रेक पास्ट के लिए रुके हैं यहां पर दो टाइगर भी रिजर्व्ड हैं जो कि मैं आपको वीडियो से दिखाने की कोशिश करूँगा यह देखिए अभी हमने आपे बेट पास्ट किया है अभी आप देख सकते हो टाइगर वहां पर सोय हुए हैं दो टाइगर बैठे हुए हैं यहां में आप से मिलूँगा अपनी के बारे में बताऊंगा वीडियो अच्छी दो क्यों प्रूस लाइप करिए